आज हम MSE previous का paper second structure and function of invertebrates में unit third filter feeding, nutrition and digestion में Echinodermata phylum के example को लेके इस topic को हम discuss करेंगे Filter feeding, nutrition and digestion किस में discuss करेंगे? Phylum Echinodermata में starfish का example लेके हम filter feeding mechanism discuss करेंगे तो topic स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले filter feeding क्या होता है? मैंने अपने previous video में detail में बताया है कि filter feeding क्या होता है? अगर overview देखें तो filter feeding क्या होता है? Filter का मतलब किसी चीज़ को strain करना या फिर छानना और फिर उस पे feed करना या फिर हम कह सकते हैं starfish या फिर कोई भी organism filter feeding mechanism show कर रहा है तो वो direct कोई food को consume नहीं कर रहा है उस food को filter feed करके consume कर रहा है यानि कि उस food को पहले strain कर रहा है water में से कि कौन सा food हम consume कर सकते हैं और कौन से ऐसे food है जिने हमें reject करना है हम engulf नहीं कर सकते या digest नहीं कर सकते इसका मतलब है filter feeding तो आज हमें filter feeding nutrition and digestion डिसकस करना है starfish में अब सबसे पहले अगर हम starfish की बात करें तो starfish कार्णी वोरस एनिमल है यानि कि ये एक मासाहारी जीव है जो किसको consume करता है clams को water में clams present है उनको snails को crabs यानि केकड़े और small fishes को starfish consume करता है prey is captured by its arms and tube fit and held in position starfish का filter feeding mechanism बहुती interesting तरीके से होता है बहुती आकरशक तरीके से होता है starfish कभी भी अपनी prey को directly consume नहीं करता prey यानि clams, snail, crab या फिर small fishes जिसे उसे consume करना है यानि अपने शिकार को कभी भी directly consume नहीं करता directly grant नहीं करता सबसे पहले starfish अपने शिकार को अपने माउथ के पास लेके आता है अब starfish का माउथ कहां present है body के center पे मानलो ये starfish है और ये इसकी पांच बुझाए है तो ये starfish की body है body के center पे यहाँ पे mouth present है तो starfish क्या करता है अपने prey को माउथ के पास लेके आता है मान लो यह clam है, clam यानि कोई भी prey, कोई भी शिकार जिसे starfish consume करेगा, तो अपने prey को कहां लेके आता है, अपने mouth के center में लेके आता है, starfish क्या करता है, अपने mouth, body के center पे mouth present है, और prey को उस mouth के पास लेके आता है, फिर body में वो direct consume नहीं कर सकता उस mouth के थूँ, तो वो क्या करेगा, stomach, अपना stomach बहार निकालेगा, stomach का भी कौन सा part है, cardiac stomach, यह एक interesting तरीका है, starfish का prey को consume करने के लिए, कि starfish अपने stomach को भी अंदर बहार कर सकता है, prey को consume करने के लिए, जब starfish ने prey को body के center में लेके आया, तब उसने अपना cardiac भाग stomach का बहार निकाला, और फिर कुछ enzyme, कुछ digestive enzyme, या फिर हम कह सकते हैं, पाचन enzyme इस prey के उपर छोड़ा, जिसकी वज़े से यह prey liquid हो गया, और उस prey को starfish ने consume कर लिया, यानि कि हम कह सकते हैं, कि starfish prey को ग्रहन बहुती आकरशिक तरीके से करता है, directly consume नहीं करता, अब इसकी हम अगर mechanism देखें कि starfish कैसे अपने prey को consume करता है, तो सबसे पहले, आसानी से clam के उपर creep करता है, और अपनी body को जुकाता है, स्क्रीप करना है मतलब, रेंग ना, starfish क्या करता है, आसानी से, यह मान लोग clam है, और यह starfish है, यह इसकी tube fits है, तो starfish clam के उपर आसानी से रेंग के आता है, फिर tube fit को two shell walls से attach करता है, ताकि clam का ventral margin उसके mouth के सामने आ जाता है, starfish है, यह इसके tube fit है, रेंग के आया clam के उपर, यानि शिकार के उपर, अपने tube fit से, यह इसके tube fit है, उसकी भूजाये arm से, उसने पकड़ा, किसको पकड़ा, clam को, अब clam को पकड़नी के बाद, ऐसे पकड़ा कि clam का जो ventral margin है, वो उसके mouth के पास आ जाए, क्योंकि mouth से ही consume करना है, mouth के पास आ गया, इस process में help के लिए, यह सम tube fit substratum से भी attach रहते है, इस process में help के लिए, जो कुछ tube fit है, वो substratum से भी attach रहते है, अब क्या होता है, starfish pulse the shell apart, tube fit से पकड़ा था, अब वो shell को apart, यानि बीच में से अलग कर देता है, pulse the shell apart, अलग-अलग दो भागों में convert तोड़ देता है, starfish mouth locate in the center, हमें पता है, कि starfish का जो mouth है, वो center में locate है, तो clam को directly नहीं खा सकता, पहले mouth के पास लेके आएगा, अब so to consume prey, अब prey को consume करने के लिए, starfish cardiac stomach is turned out and surrounds the prey, mouth, mouth के through starfish का जो stomach है, stomach का भी कौन सा part, cardiac stomach, cardiac stomach बहार आएगा mouth से और इस prey को surround कर लेगा, फिर enzyme is secreted by pyloric kecum, फिर pyloric kecum द्वारा enzyme secret किये जाएगे, जो release होगा prey के उपर, इस prey के उपर release किया जाएगा, by which digestion process start, फिर digestion process start होगी, यानि कि सबसे पहले starfish अपने prey के उपर रेंगता हुआ आएगा, फिर अपने tube feed की help से prey को पकड़ लेगा, फिर उसके shells को apart कर देगा, cardiac stomach बहार निकालेगा जो prey को चारो तरफ से घेर लेगा, पाइलोरिक केकम उसके उपर enzyme secret करेंगे, किसके उपर, प्रे के उपर, शिकार के उपर और फिर digestion की process start होगी, अब अगर हम starfish के digestion mechanism को study करें, तो starfish में digestion complete type का होता है, यानि complete digestive system मतलब उसमें हम elementary canal and digestive gland both की study करेंगे, starfish में digestion complete type का होता है, starfish में mouth oral surface पे present है, और anus aboral part में present है, pyloric केके और cardiac stomach enzyme secret करेंगे, जो food को digest करने के help करेंगे, जिसके तुरू हम digestion की study करेंगे, तो सबसे पहले बात starfish में digestion complete type का होता है, elementary canal and digestive gland completely present होते हैं, mouth oral surface पे और anus aboral part पे present है, अब सबसे पहले हम elementary canal की बात करें, तो elementary canal tubular है, tube क्या करते की है, tubular है, straight है, short है and extended from oral to aboral surface, oral से लेके aboral surface तक extend है, जैसे मानलों यह elementary canal है, तो यह mouth कहां हो गया, oral पे and anus है, aboral पे, तो mouth से लेके anus के बीच में जितने components हैं, उनकी study करेंगे हम elementary canal में, जो tubular है, tube क्या कारकी है, straight है, short है और extended है, oral से aboral surface तक, यानिके mouth से लेके anus तक हम elementary canal की study करेंगे, अब सबसे पहले हम अगर mouth की बात करें, तो mouth कहां present है, मैंने बताया, oral surface पे present है, mouth में एक spincher muscle present होता है, जिसके पास capability है, कि वो great expansion कर सेगे, और great reduction कर सके, mouth open और close होता है, वो किसकी वज़े से होता है, expand और reduction करता है, क्यों करता है, spincher muscle की present की वज़े से, mouth oral surface पे present है, और spincher muscle present है, mouth पे, जो capable है, great expansion और reduction के लिए, next आता है हमारा isophagus, isophagus की बात करेंगे, mouth leads to isophagus short, कैसा है isophagus short है, और mouth lead करता है, किसमें isophagus से, यानि mouth के बाद क्या आएगा, isophagus, next आता है हमारा stomach, stomach की बात करें, तो stomach two type से बताया था, मैंने एक cardiac stomach, एक pyloric stomach, सबसे first part है, cardiac stomach, isophagus lead कर रहा है stomach में, mouth कर रहा है, isophagus lead कर रहा है, अब stomach में, cardiac stomach क्या है, first part है, जैसे यहाँ से start हुआ, यह elevator के नाल, तो यहाँ पर जो first वारा जो लोब है, वो है cardiac stomach, first part है, big है, और five lobed structure है, highly folded और mucus secret करता है, highly folded है, और mucus secret करता है, cardiac stomach, next आता है हमारा pyloric stomach, कैसा है यह, small star shape, छोटे star के shape का है यह, और कहाँ खुल रहा है, intestine में, इसमें क्या present है, gastric gland present है, pancreas, जो secret कर रहे हैं, digestive juice, और यहाँ पर, pyloric stomach में ही, food को reserve किया जा रहा है, store किया जा रहा है, next आता है, pyloric stomach खुलता है, intestine में, फिर आता है, हमारा last part, rectum, rectum open होता है, एनस में, next अगर अब हम, digestive gland की बात करें, तो pyloric stomach are attached to, large brownish, greenish glandular appendages, called pyloric kk, pyloric stomach किसे attached है, एक large brownish, greenish glandular appendages, जिसे हम कह रहे हैं, pyloric kk, और एक arm में, one arm में, two pyloric kk are present, digestive gland में, हम क्या देखेंगे, कि pyloric stomach कहां attached है, large brownish, greenish glandular appendages, pyloric kk से attached है, और एक arm में, मतलब starfish की, एक भुजा में, एक arm में, two pyloric kk present है, और ये pyloric kk क्या कर रहा है, मैंने बताया है, जैसे, ये क्या कर रहा है, enzyme secret कर रहा है, और ये enzyme food को, digest करने में, help कर रहा है, और pyloric kk, reserve cells भी है, जो food को, reserve करते है, and last में, जो undigested food है, वो NSK through, exit out the body, body से बाहर, निकल जाते है, तो digestive gland में, हमने देखा, ये greenish glandular appendages, से pyloric stomach, attach रहता है, एक arm में, दो pyloric kk present है, pyloric kk क्या कर रहे है, digestive enzyme secret कर रहे है, जो food को, digest कर रहे है, ये reserve cells भी है, food को, reserve भी करते हैं, और undigested food, NSK through, body के बाहर, exit out हो जाती है,